हे गाइस, अगर आप SSC GD के एस्पिरेंट हो, अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए जो बेस्ट बुक होने वाला हो वो चक्षु पब्लिकेशन की बुक होने वाली है। और इसके अंदर मैं आपको बता दूं SSC GD कांस्टेबल के स्पेशल बुक ये बनाई गई है, जो कि महिला पुरुष दोनों फॉर्म भर सकते हैं। और अभी जो है इकतीस अगस्त तक इनका लास्ट डेट है, और फॉर्म नहीं भरे तो ज़रूर भाई भर भर दो। और उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि इसके अंदर जो है बेस्ट जो संपूर्ण गाइड के रूप में आपको जो है वो काम करने वाला है ये। और इसके अंदर हर एक सिलेबस के अनुसार जो है, पैटर्न के अनुसार जो है ये बुक बनाई गई है, ठीक है। सबसे बेस्ट बुक है और मैं आपको दावा करता हूँ कि ये बुक जो है हर हाल में जो है सबसे यूनिक बुक है, सबसे अलग बुक है। इसके अंदर अट्ठाईस सौ प्लस आपको जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी मिलेंगे और दो जो है वो सॉल्व्ड पेपर भी मिलेंगे, जो कि 2019 के अंदर आए हुए क्वेश्चन है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हर हाल में, और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ ये बुक जो है आपके नज़दीकी स्टोर में मिलेगा। आपका जो ऑनलाइन जो है अमेज़ॉन पे उनका मैं लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हो अगर आप नज़दीकी स्टोर से नहीं ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ इस बुक के अंदर जो है सिलेबस आप देख सकते हैं, पूरा डिटेल के साथ सिलेबस पहले डाला गया, उसके बाद यहाँ पर कुछ आगे का मेंशन किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं जो इसके अंदर आते हैं वो हंड्रेड मार्क्स आता है और हर एक में ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव नंबर्स आते हैं। खास बात इसके अंदर जो है कि हर एक सिलेबस के अनुसार जो हर एक टॉपिक को कवर किया गया है। टॉपिक मतलब मैं आपको बता दूं, एक मैं एग्जांपल के तौर पे लेता हूं, तो यहाँ पर देखते हैं करंट अफेयर, ठीक है। कोई बुक आप उठा लीजिए, करंट अफेयर आपको नहीं मिलेगा मेरे दोस्त, और करंट अफेयर इसके अंदर डाला गया है। कम से कम समझ सकते हैं यहाँ पर दस से बारह चैप्टर जो है करंट अफेयर यहाँ से अगर कर लेते हो तो यहाँ पर जो है आप जो अच्छे नंबर मार्क कर लेगो, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता दूंगा जो कि यहाँ पर देखते हैं और भी जनरल एबिलिटी टेस्ट है, जो कि रीजनिंग और इंटेलिजेंस जिसको बोलते हैं। उसके बाद जनरल नॉलेज के अंदर जो है, इसके अंदर जनरल अवेयरनेस के अंदर जो है यहाँ पर चार पार्ट दिया गया है, जो कि अलग से यहाँ पर देख सकते हैं भूगोल हो गया, भारतीय अर्थशास्त्र हो गया, ये सारा कुछ इतिहास एवं संस्कृति यहाँ पर डाला गया चैप्टर। उसके बाद जनरल साइंस है, और मैं आपको बता दूँ इसके अंदर जो है देख सकते हैं एलिमेंट्री अर्थमेटिक्स, जिसके अंदर ट्वेंटी का चैप्टर आते हैं और ट्वेंटी का ट्वेंटी डाला गया। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर नीचे देख सकते हैं ट्वेंटी जो है यहाँ पर लास्ट चैप्टर जो है डाटा इंटरसेप्टेशन, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता दूँ हिंदी के अंदर जो है पंद्रह का पंद्रह चैप्टर डाला गया और यहाँ पर से क्वेश्चन जरूर आते हैं मेरे दोस्त हिंदी और इंग्लिश से, ठीक है। यहाँ से ट्वेंटी फाइव नंबर्स आता है, इनको आप कर लेते हो। इंग्लिश में देख सकते हैं यहाँ पर ट्वेंटी टू चैप्टर डाला गया, तो आप यहाँ पर समझ सकते हो कितनी अच्छी बुक होने वाली है। और मैं आपको बता दूँ इसका जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यहाँ पर जो डाला गया वो अट्ठाईस सौ प्लस डाला गया, और इसका जो है जो चक्षु पब्लिकेशन की बुक होने वाली है, और लिंक दे दिया होगा नीचे, और इनका जो प्रैक्टिस सेट भी आता है मैं आपको उनका भी जो है इंटरसेप्ट दिखाता हूँ कुछ। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रैक्टिस सेट है, और बुक के साथ साथ आप मैं अब रिकमेंड करूँगा प्रैक्टिस सेट भी ज़रूर लें, और क्योंकि प्रैक्टिस सेट लेने से आप प्रैक्टिस कीजिएगा तभी आपका जो है एग्ज़ाम जो है अच्छे से क्वालिफाई होगा, और एग्ज़ाम का टाइम जो है जल्दी आने वाला है। मैं आपको पूरी डिटेल्स के साथ बताता हूँ, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। So guys welcome to another video. आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं SSC GD Bharti 2021 के बारे में, एग्जाम डेट को लेकर और फिजिकल को लेकर बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, और इसके लिए मैं आपको पूरी डिटेल के साथ बताता हूँ, ठीक है। तो SSC GD की ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं आपको बता रहा हूँ, और ये बहुत बड़ी चेतावनी नोटिस है, तो ज़रूर ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और वीडियो को आगे जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। वीडियो को वन थाउजेंड लाइक का टारगेट है, और जो भी नए आए हैं चैनल पे वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। यहाँ पर SSC GD से रिलेटेड हर टॉपिक को आपको कवर किया जाएगा।
गाइस SSC GD के सबसे पहले हम बात कर ले एग्जाम डेट को लेकर। एग्जाम डेट कैसे रहेगी, क्या रहेगी, एग्जाम डेट का जो है कैलेंडर वो जारी हो चुकी है और एग्जाम डेट का कैलेंडर जारी हो चुके है, उसमें साफ साफ लिखा गया है आपका जो एग्जाम होने वाले है, जैसे फॉर्म भरती है, जैसे फॉर्म भराइएगा तो उसके बाद जो है आपको तीन मंथ के बाद एग्ज़ाम जो फॉर्म आपका जो आएगा रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन, फॉर्म स्टार्ट हुई और फॉर्म लास्ट डेट इकतीस अगस्त तक है, ठीक है। इनके तीन मंथ के बाद यानी कि तीन मंथ आप जोड़ लीजिए अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी कि आपका नवंबर में एग्ज़ाम होगा। तीसरे मंथ में आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। नवंबर से दिसंबर तक आपका एग्ज़ाम चलने वाली है। यहाँ पर ये कैलेंडर में साफ साफ लिखा गया आपका जो एग्ज़ाम होगा वो फॉर्म भरने के बाद तीन मंथ के बाद एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो आपके पास अभी तैयारी करने का तीन मंथ चांस है, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं फिजिकल को लेकर, फिजिकल को लेकर ये चीज़ मैं आपको बता दूं कि 2018 में जो एग्ज़ाम की भर्ती आई हुई थी उनका पहले तो आपका समझ सकते हैं तीन मंथ के बाद जो है उनका एग्ज़ाम हुआ और तीन मंथ के बाद एग्ज़ाम होने के बाद यानी कि मार्च 2019 में ये भर्ती जो है एग्ज़ाम हुई थी और इस भर्ती को, और उसके बाद तीन मंथ के बाद जो है इनका रिजल्ट आया। तो समझ सकते हैं तीन मंथ का SSC GD के अंदर जो है वो गैप चलती है। तो तीन मंथ के बाद जो है आपका रिजल्ट भी आएगा इसके अंदर भी, और उसमें जो है 2018 में जो एग्ज़ाम का डॉक्यूमेंट जो निकली थी उन्नीस में उनका जो है वो मार्च में एग्ज़ाम हुआ था और तीन मंथ के बाद, उसके बाद तीन मंथ के बाद जो है रिजल्ट आया, यानी कि जून में आपका जो है रिजल्ट आया। जून में रिजल्ट आने के बाद जो है फिजिकल हुआ कब, रिजल्ट के आने के बाद दो मंथ यानी के बाद, ठीक है, दो मंथ के बाद जो है अगस्त और सितंबर में फिजिकल चली थी और उसमें रनिंग चली थी और रनिंग में पाँच किलोमीटर समझ सकते हैं जैसे कि मेल के लिए और फीमेल के लिए जो है नोटिफिकेशन में इस बार देख लीजिएगा, आपसे ना तो हाई जंप ना लॉन्ग जंप इस बार रखेगी, ठीक है। तो ये चीज़ है। और अब जो है इस बार होने वाले है तो इस बार भी वही चीज़ होने वाला है, आपका एग्जाम जो है वो तीन मंथ के बाद होने वाले हैं। तो अक्टूबर में आपका जो एडमिट कार्ड कब जारी करता है, तो अक्टूबर में यानी कि बीस दिन पहले एडमिट कार्ड जारी करता है, क्योंकि ऑल इंडिया फॉर्म भरी है और बीस दिन ना तो पंद्रह दिन सही यहाँ पर जो है पहले एडमिट कार्ड जारी करता है। एडमिट कार्ड में भी किस पैटर्न पे एडमिट कार्ड जारी होता है, सबसे पहले आपका एग्ज़ाम का जो नेम होगा वो दिया जाएगा, एग्ज़ाम सिटी दिया जाएगा, यानी कि आपका जगह दिया जाएगा। फुल एडमिट कार्ड जो जारी करेगा वो कुछ ही समय पहले, ठीक है, यानी कि दो तीन दिन बचेगा, चार दिन बचेगा, इस तरह से होता है, ठीक है। तो पहले आपका जो है यानी कि जारी करने का मतलब है कि आप पहले जो मान के चले अगर बिहार से हो तो आपका एग्ज़ाम जो वो दूर चला गया, ठीक है, यानी कि सेंटर दूर चला गया, तो आप रिजर्वेशन करने का जो है वो कर सकते हो, इसीलिए वो लोग पहले जारी करते हैं बीस से दिन, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको बता दूं और भी कोई जानकारी इसके अंदर लेनी तो ये इसका जो एग्ज़ाम जो होने वाला है वो तीन मंथ के बाद होने वाला है। उनके पहले जो एडमिट कार्ड आएगा अक्टूबर में, उसके बाद आपको तीन मंथ के बाद जो है फिजिकल यानी कि जैसे रिजल्ट आएगा तीन मंथ के बाद, उसके बाद फिजिकल हो गई, फिजिकल भी होती है दो मंथ तक दिया जाता है, ठीक है। तो बहुत लॉन्ग प्रोसेस है SSC GD की, तो आप टेंशन मत लो कि एग्ज़ाम कब होने वाले, एग्ज़ाम डेट कब आएगी। और मैंने आपको पूरी डिटेल के साथ कैलेंडर के अनुसार बता दिया, और पिछला जो 2018 में जो वैकेंसी आई थी 2019 में उनका एग्जाम हुआ था, पूरी डिटेल के साथ मैंने प्रूफ के साथ बता दिया, ठीक है। तो वो भी अगर लेना चाहते हो तो वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूंगा कि प्रूफ चाहिए तो वो भी मैं 2018 का पूरी डिटेल के साथ निकाल के दे दूंगा, ठीक है। तो बस अभी के लिए बस इतना ही, और आते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो जय हिंद जय भारत। अभी वीडियो को जरूर शेयर करना आगे और।